देखिए असली और नकली मधु का पहचान कैसे होता है। शहद का इस्तेमाल प्राचीन काल से ही होता आया है।
लीजिए भैया एक बार टेस्ट करिए तो आप।
शहद के फायदे के बारे में आयुर्वेद में भी प्रमुखता से
कैसे होता है? हाँ ओरिजिनल मध का पहचान।
मध होती है ना गुरुजी
उल्लेख मिलता है।
हाँ।
मध को सादा कपड़ा पर गिरा दो।
शहद जरूरी पोषक तत्वों, खनिजों, विटामिन का भंडार है।
असली मध रहेगा एक बूंद डालने लगेगा असली मध रहेगा डायरेक्ट नीचे गिर जाएगा।
शहद में प्रमुख रूप से फ्रक्टोज पाया जाता है। इसके अलावा इसमें carbohydrate, riboflavin, niacin, vitamin B six, vitamin C और एमिनो एसिड भी पाए जाते हैं।
ओरिजिनल मध का पहचान है। और नोट जलाने वाला एक बार करिए तो। नोट जलाने वाला एक बार करिए ना।
एक चम्मच शहद में लगभग चौसठ कैलोरी और सत्रह ग्राम शुगर आ, होता है। शहद में फैट, फाइबर और प्रोटीन बिल्कुल भी नहीं होता है।
अच्छा हम करते हैं।
आप देख सकते हैं गांव में किस तरह शहद सही है या गलत है, उसे कैसे पहचाना जाए, इस विधि को बताया जा रहा है।
उसमें देखना चाहते कांच का गिलास में पानी डाल के तब देखेंगे।
वो तो किताब में भी है।
अब ये लड़का हर एक बातों से रूबरू कराएगा कि शहद को कैसे पहचाने। और आप देखेंगे कि ये पचास के नोट पर शहद डालेगा और उसके बाद ये देखिए पचास का नोट और इसमें शहद ऊपर डाला जाएगा और शहद पूरा पूरे पचास के नोट पर पूरे शहद को डाला जाएगा।
ओरिजिनल मध की पहचान। ये कागज़ जलेगा नहीं, इसको हम जलाएँगे माचिस से।
उसके बाद इसमें आग लगाया जाएगा। अगर ये शहद गलत होगा तो ये नोट जलकर खाक हो जाएगा। अगर ये शहद सही होगा तो ऐसा कहा जाता है कि नोट बिल्कुल भी नहीं चलेगा।
शहद है, ये जलेगा नहीं, ना ही नोट जलेगा।
लेकिन आप देख रहे हैं कि शहद डालकर पचास के नोट पर शहद डालकर उसमें आग लगाया जा रहा है, पर शहद जल रहा है, नोट नहीं जल रहा है।
खौलेगा, पानी जिस तरह गर्म खौलता है, उबलेगा।
जो पचास का रुपया है वो नहीं जल रहा है।
देख सकते हैं, इससे हम ओरिजिनल शहद की पहचान करेंगे।
आप देख सकते हैं कि सारा शहद जल गया, बहुत सारा शहद बचा भी, लेकिन नोट वैसे का वैसा ही रहा। तो ऐसा कहा जाता है, इसकी पुष्टि Chandika Angika चैनल नहीं करता, the can network नहीं करता कि जिस बात में कितनी सत्यता है। लेकिन गांव में एक विधि यह भी है शहद की शुद्धता को मापने के लिए कि शहद की शुद्धता इसी प्रकार मापी जाती है, ऐसा कहा जाता है।
नोट जला नहीं और शहद की शुद्धता की पहचान हो गई।
धन्यवाद।